नमस्कार दोस्तों आज हम जानेंगे केले के फूल के फाइदों के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं केले के पत्त और तनों के साथ इसका फूल भी हमारी सिहत के लिए काफी लावकारी है इसे केले का दिल माना जाता है इसमें अधिक मातर में फाइबर, प्रोटीन, पोटेशम, केलसियम, कौफर, फासफोरस, आइरन, मेगनीशम और विटामिन E होता है जो कि आपकी सेहत के लिए किसी अमरत से कम नहीं है केले के पेड़ का सारा हिस्सा बड़े ही काम का होता है बनाने के काम आता है क्या आप जानते की साउत में केले के फूल की सबजी बनाए जाती है और लोग इसे बड़े ही मन से खाते भी हैं केले के फूल बड़े ही पोश्टिक होते हैं इनमें धेर सारा फाइबर, प्रोटीन, पोटेशम, केलसम, कॉफर, फासपोरस, आईरन, मेगनीशम और विटामिन E पाया जाता है केले के फूलो खाने से आपकी कई सारे रोग दूर हो सकते हैं यह मधुमें PCOS, धिफ्रेशन तता एनिमिया से बचाने का कारिया करते हैं इसलिए इन्हें अपने आहर में किसी ना किसी रूप में जरूर सामिल करना चाहिए तो आईए जान लेतें केले के फूल के फाइदों के बारे में खून की कमी को करे पूरा केले के फूल में अधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है जो की हमारे सरीर में जाकर हीमोगलोबिन की कमी को पूरा करता है जिससे आपके सरीर में कभी भी खून की कमी नहीं होती है सुगर को करे कंट्रोल केले का फूल डाइबिटीज के मरीजों के लिए काफी लाबकारी है एक सोध में पाया गया है कि इसका सेवन करने से इंसुलीन का स्थर कम हो जाता है जिससे सुगर कंट्रोल में रहती है लेकिन इसे आपकी पूरी तरह से सही नहीं माना गया है तनाव को करे कम केले के फूल का सेवन करने से आपका मूड सही हो सकता है क्योंकि इसमें अधिक मात्रा में मेगनीश्यम पाया जाता है जो की नैचुरल एंटी दिफ्रेसेंट है पाचन सम्बंदी समस्था को करे दूर केले के फूल खाने से बहुत ही हलके होते हैं यानि की इने आप आसानी से पचा सकते हैं साथ ये पाचन सम्बंदी समस्था जैसे की पेट का दर्द एसिडिटी के कारण सूजन आदी से छुटकारा दिलाते हैं किसी भी तरह के इनफेक्शन से बचाए केले के फूल में ऐसे तत्तु पाए जाते हैं जो की पैतोजेनिक बेक्टीरिया की ग्रोथ को रोकते हैं जिससे आपको किसी भी तरह का infection नहीं होता है periods को करे नियंत्रिद केले के फूल में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो की एनियमित periods को ठी करता है इसके लिए एक कप केले के फूल को दही में पाका कर खाने से सरीर में प्रोजेस्ट्रोन लेवल बढ़ता है साथ ही period के समय ज़्यादा bleeding नहीं होती है cancer और heart attack से करे बचाओ cancer और दिल संबंदी कोई भी समस्या हमारे सरीर पर उपस्ति सेलो फर free radical के हमला करने से होता है इससे रक्सा केले का फूल अच्छी तरह से कर सकता है क्योंकि इन फूलों में anti-oxidant नामक तत उपाया जाता है जो कि free radicals का मुकाबला करूने बोड़ी डेमेज करने से बचाते हैं इस्तनपान करवाने वाली मा के लिए अच्छा आयूर्वेद का सुझाओ है कि इस्तनपान करवाने वाली महिलाओ के लिए केले का फूल खाने चाहिए इससे उन्हें दूद जादा बनेगा